हेलो एवरीवन, नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग अच्छे होंगे। तो मैं डॉक्टर पूजा, एक होम्योपैथी फिजिशियन, और आज हम बात करेंगे constipation. जी हाँ, constipation क्या होता है, <clears throat> क्या लक्षण हमें देखने को मिलते हैं, किन कारणों की वजह से हमें constipation होता है, कब्जियत की शिकायत होती है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे और कौन सी कंडीशन में कौन सी बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन हमें लेनी है, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपसे कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी छूट ना सके। तो आइए बात करते हैं कब्ज के बारे में। कब्ज में क्या होता है कि हमें खुलकर मल नहीं आता है, यानी कि खुलकर मोशन नहीं होते हैं, हमारा पेट साफ नहीं रहता है, खट्टी डकारें आती हैं, कब्ज होता है, पेट में सीने में जलन होनी शुरू हो जाती है और हमें खाने पीने की इच्छा नहीं होती है। ये कभी-कभी ऐसा होता है कि हमने कुछ बाहर का खा लिया है या टाइम से खाना नहीं खाया, जो रूटीन हम खाना खाते हैं उस रूटीन पर अगर हमने खाना नहीं खाया है तो उसकी वजह से भी हमें कब्ज की शिकायत हो जाती है। या लॉन्ग टाइम से कोई बीमारी हो और आप मेडिसिन खा रहे हैं तो कभी-कभी मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट की वजह से भी हमें constipation की शिकायत देखने को मिलती है। तो ऐसे बहुत से कारण होते हैं जिनकी वजह से हमें कब्ज की शिकायत का सामना करना पड़ता है। तो हम बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप कि कौन सी कब्ज, कौन सी कंडीशन में हमें कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन लेनी है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। यदि आपको नॉर्मल कब्ज है, कुछ खाना पीने की वजह से या अचानक से आपको कब्ज हो गया है, तो उस कंडीशन में आपको नक्स वोमिका, जी हाँ, नक्स वोमिका की थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन दो बूंद दिन में तीन बार लेनी है। यदि आपको एसिडिटी ज़्यादा हो रही है, कब्ज की शिकायत ज़्यादा हो रही है, तो आप ज़्यादा बार भी इसको रिपीट कर सकते हैं। हर एक डेढ़ डेढ़ घंटे के अंतराल से आप इसको ले सकते हैं, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार ले सकते हैं। अब दूसरी कंडीशन आती है, आपको कोई लीवर का रोग हो, ठीक से भोजन नहीं करना है, नहीं कर पाते हैं या अनियमित तरीके से भोजन हो पाता है तो, और आपको बैठने का काम है, परिश्रम नहीं करने का काम है, तो उस कंडीशन में नक्स वोमिका थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन को लेना है मॉर्निंग में, और रात को सोते समय सल्फर, जी हाँ, सल्फर थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन को दो बूंद रात को सोते समय लेना है और मॉर्निंग में आपको नक्स वोमिका मेडिसिन लेनी है थर्टी पोटेंसी। एक कंडीशन आती है कि आपको जो मोशन है वो बहुत हार्ड है, लाइक दैट जैसे जो बकरी होती है उसकी मींगन की जैसा अगर आपको मोशन हो रहा है तो उस कंडीशन में आपको होम्योपैथिक एल्यूमिना थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन दो बूंद दिन में तीन से चार बार लेनी है, जब आपको बहुत ज़्यादा हार्ड स्टूल हो। एक कंडीशन आती है कि आपको बहुत ज़्यादा अग्रेशन लगाना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी है मोशन के लिए और बहुत <clears throat> लार्ज क्वांटिटी में अगर मोशन हो रहा है, हार्ड है लेकिन लार्ज है, तो उस कंडीशन में आपको होम्योपैथिक ग्रेफाइटस थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन दो बूंद दिन में तीन बार लेनी है। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, आपको हाफ नहीं आ रही है, मोशन पास आउट ठीक से नहीं हो पा रहा, तो उस कंडीशन में ग्रेफाइट थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन दो बूंद दिन में तीन बार लेनी है। एक कंडीशन आती है कि आपको बार बार फ्रेश होने का मन करता है, बार बार टॉयलेट में जाने का मन करता है, लेकिन आपको मोशन नहीं आता है और ऐसा लगता है कि मोशन आ रहा है, लेकिन जब आप टॉयलेट सीट पर बैठते हैं तो आपको मोशन नहीं आता है। और जब आप मोशन बैठ बैठते हैं मोशन के लिए तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन जब आप खड़े होते हैं तो वो आसानी से हो जाता है। तो अगर ऐसी सिचुएशन आपको देखने को मिल रही है, ऐसी कंडीशन आपको अपने साथ देखने को मिल रही है, तो उस कंडीशन में होमो कास्टिकम थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन दो बूंद दिन में तीन बार लेनी है। अब नेक्स्ट स्टेप आता है कि एक कंडीशन आपके साथ में ये होती है, आपके मल द्वार में ऐसा लगा है कि जैसे कुछ ढक्कन सा लगा है, बंद सा लगा है, डांट सा लगा है, तो उस कंडीशन में आपको लाइकोपोडियम थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन को दो बूंद दिन में तीन बार लेना है। लाइकोपोडियम एक कंडीशन आती है कि आपको कब्ज की वजह से अपना पेट जो है अंदर की ओर धंसता नज़र आ रहा है, आपको ऐसा लग रहा है कि कब्ज हो रही है और आपका जो पेट है वो अंदर को जा रहा है, तो उस कंडीशन में आपको एक मदर टिंचर लेना है जिसका नाम है हाइड्रेटिस का मदर टिंचर। इसकी 10 से 15 बूंदें एक चौथाई कप पानी में मिलाकर दिन में तीन बार लेना है। जब आपका पेट अंदर की तरफ धंसता दिखाई दे कब्ज की वजह से, तब आपको ये मेडिसिन लेना है। जब आपका जो मोशन है वो छोटी-छोटी गोलियों की जैसे हो और आपको जाने में बहुत दिक्कत हो रही हो और आपको हजत बिल्कुल ना हो, उस कंडीशन में ओपियम की थर्टी पोटेंसी की मेडिसिन दो बूंद दिन में तीन बार लेनी हो, लेकिन मोशन करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, लेकिन छोटी-छोटी गोलियों की जैसे आपको मोशन हो रहा है, तो उस कंडीशन में आपको ये मेडिसिन लेनी है। अब एक स्टेप आता है दोस्तों कि आपको क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले हमें अपना वाटर इंटेक बहुत अच्छे से रखना चाहिए। दिन में कम से कम चार से पाँच लीटर पानी तो ज़रूर पीना ही पीना है। और सबसे पहली बात बता दें कि अपनी प्रॉपर डाइट का विशेष ध्यान रखना है, हरी साग सब्जियों का ध्यान रखना है, दालें प्रॉपर तरीके से खानी है और आपको दूध दही जो भी खा रहे हो आप एक अच्छी प्रॉपर तरीके से खाना है, सलाद वगैरह सब ज़रूर खाना है खाने के साथ आपको, और आपको हरी साग सब्जी ज़रूर खाने हैं, फ्रूट्स ज़रूर अपनी डाइट में ऐड करना है। तो कुछ रूटीन आपको अपने लाइफ स्टाइल को चेंज करते हुए अपने पेट का और अपनी सेहत का ध्यान रखना है, क्योंकि जो आप खाते हो वही हमारे शरीर को जाता है। तो ऐसा ना खाइए जो हमारी सेहत के लिए और हमारे लिए एक ख़तरनाक साबित हो। उम्मीद करती हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको महत्वपूर्ण लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें गाइस, ताकि कोई भी सेहत से जुड़ी कोई भी दिक्कत हो अगर मैं उसकी वीडियो या उसका जानकारी आपको दे रही हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर पहुँच जाए और आपसे महत्वपूर्ण जानकारी छूट ना सके। तो यही उम्मीद करते हैं। धन्यवाद।